मैं हूँ वंशज।
और मैं हूँ श्रेया।
देखो देखो श्रेया, आसमान में कितनी अच्छी अच्छी पतंगे उड़ रही हैं।
हाँ, कितनी सारी रंग बिरंगी पतंगे उड़ रही हैं। तुमने पतंग पे कहानी सुनी है कभी?
पतंग पे कहानी नहीं तो?
तो आज पतंग पे कहानी सुनते हैं।
तो आज फिर इस नील परी की कहानी सुनते हैं।
दूर आसमान में रंग बिरंगी नीली, हरी, पीली पतंग उड़ती ही जा रही थीं, उड़ती ही जा रही थीं। ऐसा लग रहा था जैसे ये सब आपस में लड़ रही हों और कह रही हूँ, पहले मैं, पहले मैं। <laughs> ऐसा भी लग रहा था जैसे एक दूसरे को धक्का देते हुए लंगड़ी टांग खेल रही हूँ। जैसे ही एक पतंग का धागा दूसरी पतंग में अटकता, कमज़ोर पतंग धड़ाम से आसमान से गिरती हुई, हवा में लहराती हुई नीचे धरती पर आ जाती। पर मज़ा तो तब आता जब सभी बच्चे कटी हुई पतंग को छीनने के लिए ये मेरी है, ये मेरी है कहते कहते पतंग को फाड़ देते और कुछ हाथ ना लगने पर आम दाम तोता बोले सौ साल की कट्टी कहकर घर को रोते हुए भाग जाते। <laughs> सवाल उठता, पतंग किसकी? टिन्नू ये देखकर बहुत खुश हो रहा था क्योंकि बहुत देर से उसकी पतंग हवा में सबसे ऊपर उड़ी चली जा रही थी, उड़ी चली जा रही थी। टिन्नू की पतंग थी बड़ी सुंदर, नीले रंग की, छोटी सी पूंछ और दो छोटी-छोटी आँखें, बिल्कुल मछली जैसी लग रही थी टिन्नू की पतंग। धागे से अटकी ये पतंग कभी इधर कभी उधर उड़ती और टिन्नू के दोस्तों की यही कोशिश रहती कि कब उसकी पतंग कटे और कब वो टिन्नू की पतंग झट से लूट कर भागें। एक दिन टिन्नू की पतंग टिन्नू की आँखों के आगे देखते देखते कट गई। पतंग का धागा कटा और पतंग नीचे गिरने के बजाय आसमान में दूर उड़ती चली गई, उड़ती चली गई। अब टिन्नू की पतंग अकेले अकेले उड़ी जा रही थी, उड़ी जा रही थी। पतंग सोचने लगी, अरे ये मैं कहाँ जा रही हूँ? अब तो मुझे टिन्नू भी दिखाई नहीं दे रहा है। पतंग हंसती है और सोचती है, बस थोड़ी देर की बात और है, जहाँ मुझे पहुँचना होगा पहुँच ही जाऊँगी।
इतनी ही देर में एक चिड़िया पतंग के पास आई और बोली, तुम कितनी सुंदर हो, क्या तुम मुझसे दोस्ती करोगी? पतंग बोली, हाँ हाँ, क्यों नहीं। चिड़िया खुश होकर पतंग को बोली, फिर तो बड़ा मज़ा आएगा, मैं तुम्हारे ऊपर बैठकर आसमान की सैर किया करूँगी। पतंग बोली, नहीं नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है? तुम्हारे पास तो पंख हैं, तुम जहाँ चाहो वहाँ जा सकती हो, उड़ सकती हो। मैं तो तभी उड़ सकती हूँ जब कोई मुझे धागे से बांधे और मुझे हवा में उड़ाने की कोशिश करे। चिड़िया बोली, ठीक है, मैं तो चली, फिर मिलेंगे। पतंग लहराते लहराते जैसे ही एक पेड़ पर अटकने ही वाली थी, बंदर ने उसे पकड़ लिया और बोला, बहुत सारे फल तोड़े हैं मैंने, तुम तो बहुत बड़ी हो, सारे फल तुम्हारे ऊपर रखकर आराम से एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर कूद जाऊँगा। पतंग घबराई और बोली, नहीं नहीं, मैं दिखने में बड़ी ज़रूर हूँ, पर नाजुक भी बहुत हूँ। अगर तुमने मुझ पर फल रखे तो मैं फट जाऊँगी और किसी काम की नहीं रहूँगी। बंदर ने इतना सुनकर पतंग को जैसे ही छोड़ा, पतंग पेड़ पर अटक गई। पेड़ खुश होकर बोला, अब तो तुम बस यूँ ही मुझ पर लटकी रहो, लटकी रहो। तुम्हें देखकर सभी बच्चे मेरे आसपास खेलने ज़रूर आएँगे। पतंग हँसी और बोली, इतना खुश मत हो पेड़ राजा, अभी हवा चलेगी और देखना मैं कैसे फुर्र से उड़ जाऊँगी। टिन्नू को ना मिली तो मिन्नू को मिल जाऊँगी, और हाँ, तुम पर अटकी लटकी रही तो बारिश आने पर गल जाऊँगी, फट जाऊँगी। सच बताऊँ, मैं तो उड़ना चाहती हूँ, क्योंकि मैं हूँ नीले आसमान की नील परी।
कहानी की पतंग कितनी अच्छी थी ना?
हाँ, बहुत अच्छी थी।
हाँ तो जब मेरी छत पर कोई पतंग कटकर आती है ना, मैं झट से ले लेता हूँ।
पर वो पतंग तो किसी और की होती है ना,
तुमने कहानी नहीं सुनी? पतंग किसकी?
जिसके हाथ लगी उसकी।
पर हमें हमेशा यही कोशिश करनी चाहिए कि जिसकी जो चीज़ हो, हमें उसे वापस लौटा देना चाहिए।
अरे वाह, तुम तो बहुत समझदार हो। तो जल्दी से बताओ इस कहानी का क्या नाम होगा?
तो इस कहानी का नाम होना चाहिए पतंग किसकी?
हाँ, पतंग किसकी? नीले आसमान की नील परी। तो दोस्तों अब हम चलते हैं,
अगली बार फिर मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्ते।
तब तक के लिए नमस्ते।
अभी आप सुन रहे थे उमंग बाल पत्रिका का ये अंश। कलाकार, ध्वनियांकन बटिलांग लिंदो, आलेख, वाचन, निर्माण, निर्देशन और ध्वनि संपादन गीतिका उनियाल। प्रस्तुति C I E T N C E R T.